Bigg Boss OTT season 2 अपने फिनाले की तरफ बढ़ चुका है। एक आखिरी हफ्ता बचा है और उसके बाद आ जाएगा फिनाले वीक। इस बार का नॉमिनेशन भी अपने आप में ही कमाल का रहा, जहां हर घर वाले को अपने अपने पसंदीदा कंटेस्टेंट को, जिनको वो घर में नहीं देखना चाहते हैं, उनके ऑप्शन दिए गए। बिग बॉस ने ऑप्शंस काफ़ी इजी रखे और उसी बीच चार नाम सामने आए, मनीषा रानी, jiya shankar, avinash सचदेवा और जाद हदीद। ये चार लोग इस वक्त बिग बॉस के घर में नॉमिनेटेड हैं और इस बार एविक्शन के लिए तैयार हैं। लेकिन अगर हम बात करें वोटिंग ट्रेंड्स की, तो वोटिंग ट्रेंड्स जो हैं वो सामने आ चुके हैं एंड शॉकिंगली दो नाम जो हैं काफ़ी ज़्यादा आउट ऑफ the blue दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें जैसे ही jiya shankar नॉमिनेट हुई, आपको बता दें जैसे ही jiya shankar नॉमिनेशन में आई, उसके बाद ही उन्होंने अपना ग्रुप चेंज कर लिया। जैसा कि अभिषेक के दोस्तों ने भी कहा था कि jiya shankar से उन्हें संभलने की ज़रूरत है, वैसा ही कुछ वो इस बार करती नजर आई हैं। उन्होंने तुरंत ग्रुप बदला और अपने वोट्स के लिए कहीं ना कहीं खेलना शुरू कर दिया। और अब अगर हम बात करें वोटिंग ट्रेंड्स की, तो उनकी ये चाल कामयाब होती हुई भी दिखाई दे रही है। मनीषा रानी और jiya shankar में कुछ ही वोट्स का अंतर दिखाई दे रहा है। पहले तो एक ट्वीट सामने आया जहां शॉकिंगली jiya shankar लीड कर रही थी मनीषा रानी के साथ। जी हां, बात करें वोटिंग ट्रेंड्स की, तो jiya shankar को जहां 45% वोट मिले थे, तो वहीं मनीषा रानी को 41% वोट मिले। avinash और जाद सबसे लीस्ट अमाउंट ऑफ वोट्स के साथ इस वक्त वोटिंग ट्रेंड्स में चल रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें इन दो नामों में से किसी एक की, तो भाई jiya shankar ने सच में बाजी मारी है। ये सच में अपने आप में काफी कमाल का है। लेकिन उसके तुरंत बाद ही एक और ट्वीट वायरल होने लगा जहां मनीषा रानी के वोट्स अचानक से 60% दिखाई देने लगे और वहीं jiya shankar के वोट्स 28% हो गए। आपको बता दें वोटिंग ट्रेंड्स और कुछ नहीं, सिर्फ ट्विटर और सोशल मीडिया के मुताबिक बताए जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कभी-कभी ये सच भी निकल जाते हैं। अगर ये बात सच होती है तो शॉकिंगली मनीषा रानी का इस बार एविक्शन हो सकता है, जिसके लिए शायद फैंस बिल्कुल भी तैयार नहीं है। फैंस बिल्कुल नहीं चाहते कि उनकी मनीषा रानी घर से जाए। इनफैक्ट वो उनको टॉप 5 में भी देखना चाहते हैं। इनफैक्ट अभिषेक ने तो ये तक कहा है कि वो मनीषा रानी को टॉप 3 में देखते हैं। गाइज, आखिरी बात यही है कि इस बार का नॉमिनेशन काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। ये वीकेंड का वार काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल होगा। देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि jiya shankar और मनीषा में से कौन घर जाता है। और आपको बता दें कि ऐसा भी हो सकता है कि इन दोनों में से कोई भी घर ना जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं डबल एविक्शन की डिमांड हो रही है, क्योंकि टॉप 6 लोग ही टॉप फिनाले वीक में जाएंगे और ऐसे में जाद हदीद और avinash भी एविक्ट हो सकते हैं, ताकि मनीषा और जिया दोनों ही टॉप 6 बन जाएं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इस बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहें Filmibeat.